Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents sweater, ladies sweater, girls sweater, cap आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। आप इस पैटर्न को किसी भी स्वेटर के सिर्फ सेंटर में भी अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने ट्वेंटी के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टेन फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। आठ फंदे हमने उल्टे बुन लेने, फिर धागा पीछे करेंगे, बारह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। बारह फंदे हमने सीधे बुने। अब इन्हीं बीस फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। आठ फंदे हम उल्टे बुनेंगे, बारह फंदे सीधे बुनेंगे, फिर हम आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, बारह फंदे सीधे बुनेंगे। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। आठ फंदे उल्टे, बारह फंदे सीधे और लास्ट में हमने आठ फंदे उल्टे बुन लेने। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। आठ फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, आठ फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ फंदे हमने उल्टे बुन लेने। फिर धागा पीछे करेंगे। अब आठ फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए आगे के चार फंदे हमने इस तरीके से थर्ड नीडल में उतार लेने हैं। एक दो तीन चार, इनको हम थर्ड नीडल में उतारेंगे और ऐसे आगे की साइड रखेंगे। अब देखिए पीछे के चार फंदे हम सीधे बुन लेंगे इस तरीके से। देखिए एक दो तीन चार। अब देखिए ये जो थर्ड नीडल वाले फंदे हैं इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन चारों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। एक दो तीन चार। ये देखिए ये आठ फंदे हमने ट्विस्ट करके बुन लिए। अब नेक्स्ट चार फंदे सीधे आ जाएंगे। एक दो तीन चार। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड, आठ फंदे उल्टे, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो। फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ फंदे उल्टे। आठ फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे। चार फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमने आठ फंदे ट्विस्ट करने। तो देखिए आगे के चार फंदे हम थर्ड नीडल में उतारेंगे, एक दो तीन चार। अब इनको ऐसे पीछे कर लेंगे, इस तरीके से इनको पीछे कर लेंगे। अब देखिए जो पीछे के चार फंदे हैं इनको एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक दो तीन चार, ये चार फंदे सीधे बुने। अब देखिए जो थर्ड नीडल में हमारे फंदे हैं इनको एक एक करके लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे इन चारों फंदों को, इस तरीके से। देखिए अब इन चारों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये आठ फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए। फिर धागा अपनी साइड करेंगे और आठ फंदे उल्टे बुन लेंगे। लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो, सिक्स रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, बारह फंदे सीधे बुनेंगे, फिर लास्ट में आठ फंदे उल्टे आ जाएंगे और लास्ट का फंदा सीधा आ जाएगा। इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.